नमस्कार दोस्तों, चैनल में सभी को स्वागत है। दोस्तों, हर दर्शकों को इस चैनल की तरफ से हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज जो आप मैं टिप्स देने वाला हूं वो है बहुत दिन से चल रहे मामला का निष्पत्ति पाने के लिए आपको क्या करना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, बहुत दिन से मामला चल रहा है या तो फिर अभी चल रहा है, तो उस मामले को जीतने के लिए आपको क्या टिप्स अपनाना है। दोस्तों, चैनल में सभी को स्वागत है। दोस्तों, हमारे चैनल को अभी तक अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से जल्दी लाल कलर का सब्सक्राइब बटन सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आने वाला हर एक वीडियो बिना रुकावट के आप देख सकते हैं, सुन सकते हैं, जान सकते हैं। ऐसे ज्ञान भरा वीडियो हम लाते रहते हैं। जी हाँ दोस्तों, अगर आप बहुत दिन से मामला में जूझ रहे हैं, अगर बहुत दिन से आप वकील का चक्कर काट रहे हैं, बहुत दिन से कोर्ट का चक्कर काट रहे हैं, बहुत सालों से आपका केस जो है कोर्ट में चल रहा है लेकिन उसका कोई रिजल्ट नहीं निकल रहा है, तो दोस्तों ये वीडियो आपके लिए है। जो मैं टोटका बताऊंगा, जो मैं इसका सॉल्यूशन बताऊंगा, वो आपको पूरा करना पड़ेगा। इसलिए दोस्तों, हमारा जो आज का वीडियो है ये अंत तक देखना बहुत ज़रूरी है। आप अगर स्किप करते करते देखेंगे या तो फिर कट कट के वीडियो देखेंगे तो आपका कोई फ़ायदा नहीं होगा। इसलिए दोस्तों, वीडियो जो है अंत तक देखना है। और साथ ही कहूँगा दोस्तों, हमारा चैनल को अभी तक आपने अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से जल्दी हमारा चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि ऐसे आपका जीवन में काम आने वाला हर एक वीडियो हम इस चैनल में लाते रहते हैं। तो चले शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। सबसे पहले तो दोस्तों, आपका अगर कोर्ट केस से जूझ रहे हैं, कोर्ट केस का चक्कर काट काट के आपका जो है चप्पल घिस गया है, आप कोई रिजल्ट नहीं निकलता है, तो दोस्तों मैं जो आज आपको एक टिप्स बताऊंगा, एक टोटका बताऊंगा, इसको करते ही आपका कोर्ट केस का सारे प्रॉब्लम, आपका जो कोर्ट केस है वो आप जीत जाएंगे, वो आपका मुट्ठी में होगा, आप आसानी से जीत सकते हैं और अपोजिशन को हरा सकते हैं। इसके लिए सबसे पहले तो आपको यही करना है कि आप सुबह नहा धो के खाली पेट में एक कलश में पानी लेके सूर्य देवता को अर्पित करना है।
उसके बाद दोस्तों आपका घर में आके, रूम में आके गणेश जी की मूर्ति के सामने ओम गणेशाय नमः मंत्र उच्चारण करना है। जी हाँ दोस्तों, ये मंत्र उच्चारण 101 बार करना है। याद रहे दोस्तों, ये आपको उपवास रहने के बाद ही ये सारे कार्रवाई करना है। सबसे पहले क्या बताया मैंने, सूर्य देवता को पानी पानी चढ़ाना है, जैसे कलश में पानी लेके सूर्य देवता के सामने अर्पित करना है। दूसरा, रूम में आने के बाद आप गणेश जी का पूजा करना है। पूजा कैसे करना है, 101 बार सिर्फ मंत्रोच्चारण करेंगे, ओम गणेशाय नमः, ओम गणेशाय नमः, ओम गणेशाय नमः। उसके बाद दोस्तों आपको जो करना है, लक्ष्मी माता के मूर्ति के सामने एक कलश में थोड़ा सा धान, जो चावल का जो साबुत होता है जिसके अंदर में उसका छिलका लगा हुआ रहता है, उसको मैं धान कह रहा हूँ। हर एक जगह में एक एक किस्म का आ, बताते होंगे, लेकिन जो चावल के ऊपर जो छिलका साबुत जो रहता है, साबुत जो चावल रहता है छिलके के साथ, वो एक कलश के अंदर में लक्ष्मी देवी का मूर्ति के सामने रखना है। और आपको 101 बार उच्चारण करना है, ओम लक्ष्मी देवाय नमः, ओम लक्ष्मी देवाय नमः, ऐसे करके 101 बार उच्चारण करना है। उसके बाद दोस्तों जिस दिन आप कोर्ट केस का डेट पड़ता है उसी दिन वहाँ से सिर्फ पाँच दाने, वहाँ से उस कलश से लक्ष्मी देवी का सामने जो कलश रखे थे आपने, वहाँ से आपको सिर्फ पाँच दाने लेना है। उस दाने को एक लाल वाला कपड़ा में बांध के अपने जेब में लेके कोर्ट केस में जाना है। आप समझ गए दोस्तों क्या बोला मैंने? जो लक्ष्मी देवी का कलश है उसके अंदर से सिर्फ पाँच दाने धान लेके एक लाल वाला कपड़े में बांध देना है। बांध देने के बाद वो जेब में रख देना, रख देना है। उसके बाद आप कोर्ट केस में जाइए दोस्तों, आपका जीत पक्का है, क्योंकि माता का आशीर्वाद है, गणेश जी का आशीर्वाद है, सूर्य देवता का आशीर्वाद है। ये तीनों जो है इतना पावरफुल है, आप सोच भी नहीं सकते। सूर्य देवता के तेज के सामने आपके जितना भी आसपास में प्रेत आत्मा या तो फिर आपको नुकसान करने वाली एनर्जी, शक्ति, पावर जो है उसमें मिट जाएगा, उसमें नष्ट हो जाएगा। गणेश जी क्या करेंगे, आपको सही राह दिखाएगा।
गणेश जी आपको सही राह दिखाएगा और माता लक्ष्मी जो है आपका केस जो फंसा हुआ था, इसके लिए आपका जो नुकसान हो रहा था, जैसे वकील को देना, नोटरी में देना, इसमें देना, उसमें देना, जो अब खर्च हो रहा था वो लक्ष्मी जी का आशीर्वाद से ही बंद हो जाएगा। जब ये तीनों चीज़, ये जब ये तीनों चीज़ जब आपस में इकट्ठा होगा तो आपका जीत निश्चित है। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो दूसरे को ज़रूर शेयर कर दीजिए, ताकि दूसरे भी इससे फ़ायदा उठा सके और दूसरे भी जान सकते हैं और समझ सकते हैं। आपको जितना भी आपका दोस्त है सभी के पास इसको शेयर करके भेजिए। साथ में ही कहूँगा जो लाल कलर का सब्सक्राइब बटन है उसको क्लिक कर दीजिए, उसके बाद बेल आइकन आएगा उसको क्लिक कर दीजिए और हमारा चैनल को ऐसे ही प्यार मोहब्बत दिखाते रहिए। फिर मिलेंगे दोस्तों कोई दूसरा वीडियो के साथ, तब तक के लिए आज्ञा दीजिए, नमस्कार।